हे गाईज कैसे हो सब लोग सभी का बहुत बहुत स्वागत है चैनल के एक और नए एपिसोड में यह वीडियो एक ब्लास्ट होने वाला है क्योंकि बहुत ही ऑसम एक प्रोडेक्ट आया हो है मेरे पास जो मैं बे करार हूँ आप लोगों साथ शेयर करने के लिए तो शुरू करते हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन यह होता है कि क्या है यह गैजट क्या है यह प्रोड़क्ट तो इन 3 काउंट रेडी 3 2 1 बैम गाईज यह है मेरे पास नूबिया का रेड मार्स 3 एक गेमिंग स्मार्टफोन जो कि कुछ दिनों से आया हुए मेरे पास और काफी यूज किया मैंने इस गेमिंग स्मार्टफोन को यहां पर मैंने क्लैश ओफ क्लैन्स खेला मैंने यहां पर पबजी खेला और आपको याद होगा कुछ दिनों तक काल अव ड्यूटी बेटा वर्जन में था तो मैंने वह भी इस फोन में कहल के देखा और क्या परफॉर्मेंस है ग यह रहा न्यूबिया रेट मार्स ट्री का बॉक्स बॉक्स के साथ आपको जो एकसेसरी मिलती है वह यहां पे एक रैपिट 18 वाट का चार्जर और एक टाइप सी यूसब टाइप सी का डेटा केबल डेटा सिंक और चार्ज करने के लिए एक छोटा सा कंपार्टमेंट आप यूसबी चार्ज है जो मैंने पहले बता इनको भी साइड में रखते हैं और सबसे पहले आते हैं अपने फोन के ऊपर तो फोन गाइस बहुत ही अमेजिंग बहुत ही खास फोन है और यूनिक इसका डिजाइन सबसे एक ही वर्ड यूस कर सकते हो आप यूनिक डिजाइन न इसके अगर मैं बात करूँ ऊपर की तरफ तो यहां पर आपको 3.5 mm जैक थैंक फुली की अभी भी यहां पर मौजूद है नीचे मैं बात करूँ तो यहां पर आपको बटन मिल जाते हैं वॉल्यूम अपन डाउन और पावर स्वेच और उसी के साथ यहां पर शोल्ड ट्र बटन्स आपको दिख रहा होगा यहां पर एक और यहां पर एक दो शोल्ड ट्रिगर बटन्स कैसे काम करते हैं थोड़ी देर में आपको बता दूँगा और उसी के साथ इस सार्फ में बात करूं तो यहां पर एक डॉक है यह किस चीज का काम में आता है वह भी मैं आपको बताऊंगा यहां पर sim tray है उसी के साथ यह game space में जाने के लिए dedicated button आपको यहां पर देखने को मिल जाता है overall phone जो weight है वो थोड़ा सा जादा है but इसका design इतना rough and tough है कि यह जो weight है यह बिल्कुली आपके हाथ में जादा feel नहीं होता बहुत ही अच्छा लगता यह phone थोड़ा bulky है जैसे में बता रहा हूं थोड़ा size में भी बड़ा है और क्योंकि इसमें ऐसा नहीं है कि edge to edge screen नहीं है इसकी यहां पर bezels आपको देखने को मिल जाते हैं उपर नीचे दोनों तरफ और वह अच्छे भी है तो उस मामले में काफी phone ने अच्छा काम किया है अब बात किया जाए इसके software के बारे में तो यह stock android है और बहुत ही जादा smooth है कोई lag वगर आपको यहां पर देखने को मिलता नहीं है 8GB RAM management भी काफी अच्छी है phone की जो मेरे को काफी पसंद है अब मैं बात करूं यह dock के बारे में थोड़ी दे में बता रहा था तो इसके साथ आपको accessories मिलते हैं जो का आपको अलग से purchase करना पड़ता है उसको काफी सारे upgrades हैं जो कि मेरे को काफी पसंद आया बट छोटे मोट एक चीज़े हैं अभी भी जो मेरे को लगी की और improve किया जा सकता है सबसे पहला improvement है एक secondary sensor missing ये camera में जो कि अगर होता तो बहुत सही होता इसके अलावा मिरे को लगा कि ये जो bezel सही है थोड़े से कम होते थोड़े जादा नहीं थोड़े से कम होते तो और अच्छा होता ताकि इस phone का size है वो थोड़ा सा compact हो जाता ये दो चीज़ मिरे को लगी की इस phone में और अच्छी हो सकती है उसके अलावा सारे चीज़े मेरे को बहुत अच्छी लगी है अभी मैं आपको एक छोटा सा gameplay दिखा देता हूं regarding PUBG का क्योंकि ऐसे phones या ऐसे जो mechanism होते हैं triggers के ये उस type के games के लिए काफी अच्छे हैं तो चलिए फटा-फट एक छोटा सा gameplay दिखाता हूं जैसे कि आप देख सकते हो मैं अभी training session में आ चुका हूं और मैं आपको दिखा देता हूं सबसे पहले आपको करना क्या है trigger buttons उन्हें enable करने के लिए थोड़ा volume कर देता हूं मैं ज्यादा volume होगे तो सबसे पहले guys यहाँ पे जो button मैंने पहले आपको पताया था इसको आपको उपर कर लेना है तो जैसे आप यहाँ पर swipe करोगे वैसे आपको यहाँ पर देखने अलग अलग चीज़े देखने को मिलेंगे touch buttons यह वाला जो option है जैसे आप इसे click करोगे आप देख सकते हो यहाँ पर एल और और का option दे रहा है आपको जहाँ जहाँ इससे place करना है वहाँ कि यहाँ पर खड़ा हो जाता हूं मैं अब आप देख सकते हो जैसे मैं यहाँ पर touch कर रहा हूं यह आप देखो वैसे scope जो है वह on हो जा रहा है कितना fast smooth है एकदम smooth आप देख सकते हो और उसके बाद जैसे आप यहाँ पर press करोगा वैसे fire होगा यह देखो so guys आप सोच सकते हो कि कितना smooth है और यह सारे चीजें जो है वो triggers के मदद से लोग करते हैं बट यहाँ पर आपको triggers की कोई ज़रती नहीं पड़ दिया क्योंकि इस phone में आपको inbuilt trigger देखने को मल जाता है जो कि बहुत ही awesome है इसका response भी काफी अच्छा है और third party जो triggers होते हैं व होब कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और यह phone के बारे में आपका क्या ख्याल है जरूर जरूर मेरे को बताना कमेंट करना और लाइक कर देना वीडियो को शेयर भी कर देना अपने friends के साथ और गाइस एक चीज में बता दूं कि अगर आपको यह phone purchase करना है तो link तो मैं मिलता हूँ आपको निक्स वीडियो में तब तक अच्छे रहे हैं and as always guys जाहिए बावाए